राधे राधे, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि सारे लोग अच्छे होंगे। तो स्वागत है maths by Jai sir YouTube channel पर। मेरा नाम है जय। तो इससे पहले मैं आपको दो compound_interest की क्लास दे चुका हूं, जिसमें मैंने आपको दो साल का compound_interest और तीन साल तक का compound_interest निकालना सिखाया। अब एग्जाम में सी जी एल मेंस में, S S C C P O में, S S C C H S L में और भी वन डे एग्जाम में, रेलवे या अदर वन डे एग्जाम में चार साल तक का compound_interest कभी कभी पूछ लेता है, रेयर केस में पूछता है पर पूछ लेता है। तो आप चार साल तक के compound_interest को बहुत जल्दी से जल्दी बेस्ट अप्रोच के साथ कैसे निकालोगे वो आज की क्लास में सीखोगे। इसके लिए आपको वीडियो लास्ट तक देखना होगा। पहले मैं आपको पूरा डिटेल मेथड समझाऊंगा कि डिटेल में एक्चुअल में क्या चीज़ है, और फिर आप उसी चीज़ को, डिटेल वाली चीज़ को शॉर्ट मेथड में यानी संक्षिप्त विधि से या आपको कि जल्दी से जल्दी कैसे कर सकते हो, तो ये सारी बातें सीखेंगे। पर आपको थोड़ा सा धैर्य रखना होगा, उसके लिए वीडियो लास्ट तक देखना होगा। तो हेडिंग लगा लीजिए, आज का समय मैं ज़्यादा आपका लूँगा नहीं। Compound interest of four year, चार वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज। ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन से हम बात समझते हैं। जैसे मान लो आपको प्रिंसिपल दे दूं मैं, आपको प्रिंसिपल है मान लो आठ हज़ार रुपये, प्रिंसिपल है एट थाउजेंड रुपये, ठीक है, या अस्सी हज़ार रुपये है। रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है, जो ब्याज की दर है वो मान लो दस परसेंट है, compound_interest ही है, और टेन परसेंट से आपको compound_interest निकालना है। टाइम जो है इस बार वो फोर ईयर है, चार वर्ष के लिए हम बात करें, और आपको क्या निकालना है, सी आई निकालना है। compound_interest पूछ ले आपसे मान लो, ठीक है। तो पहले मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा, फिर मैं आपको प्रॉपर वे में समझाऊंगा, ठीक है। मच्छर ने काट लिया पैर को, और मैं बता नहीं सकता आपको कि जब मच्छर काटता है तो उसके बाद जो खुजाने वाली जो बात है ना, मतलब आप खुद ही उसको समझ सकते हो, शब्दों से बयान नहीं कर सकते हो, ठीक है। ऑल आउट लगा हुआ फिर भी काट लिया। चलिए, वैसे मच्छर नहीं काटता, समझ रहे हो, फीमेल मच्छर काटता है, काटने का हक उन्हीं को पूरा। चलिए, तो ये तो मजाक की बात थी, आ जाइए देखते हैं। तो प्रिंसिपल कितना है आपको दे रखा है अस्सी हज़ार रुपये, रेट ऑफ इंटरेस्ट मुझे बताया गया टेन परसेंट। तो पहले हम एट्टी थाउजेंड का टेन परसेंट लेंगे, तो इसका जो टेन परसेंट आएगा वो कितना आएगा, एट थाउजेंड, ठीक है। एट जब पॉइंट लगा दो, एट थाउजेंड आ गया। दूसरे वर्ष के लिए अब इस पर भी इंटरेस्ट लोगे, इस पर भी इंटरेस्ट लोगे, तो दो लाइन खींचेंगे, ठीक है। कितनी लाइन खींचेंगे, दो लाइन खींचेंगे, दो लाइन खींच लेते हैं, तो कितना आता है एट थाउजेंड, और इसको कितना लिखते हैं हम एट हंड्रेड। एट थाउजेंड का टेन परसेंट एट हंड्रेड। तो ये दो वर्ष तक का था, तीसरे वर्ष के लिए ब्याज सब पर लगेगा, इस अमाउंट पर भी ब्याज लगेगा, इस पर भी, इस पर भी, इस पर भी। तो चार लाइन खींचेंगे। तीन साल तक का मैं आपको बहुत अच्छी तरीके से पिछली क्लासों में ही सिखा चुका हूँ, ठीक है। तो इसका जो टेन परसेंट होगा वो एट थाउजेंड, ठीक है। चलिए, अब इसका जो टेन परसेंट होगा वो कितना होगा, एट हंड्रेड होगा। इसका जो टेन परसेंट होगा, पहले इसका टेन परसेंट कितना एट थाउजेंड, फिर दूसरे नंबर का एट थाउजेंड, फिर तीसरे नंबर का इसका भी कितना आएगा एट हंड्रेड आएगा, और इस एट हंड्रेड का टेन परसेंट कितना आएगा, एट्टी आएगा। तो ये तो तीन साल का आपका compound_interest हुआ, पर यहाँ पर हम बात जो आज कर रहे हैं वो चार साल की। थोड़ा सा आपको समझना, सब पर ब्याज लेना है। चौथे वर्ष जब ब्याज चलेगा तो तीन साल तक का जो भी अमाउंट है सब पर इंटरेस्ट लेना है, ठीक है। तो शुरुआत कहाँ से करेंगे, यहाँ से। पहले इस पर इंटरेस्ट, फिर इस पर इंटरेस्ट, फिर इस पर इंटरेस्ट चलेगा, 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 फिर इस पर और फिर इस पर, यानी आठों अमाउंट पर आपको इंटरेस्ट लेना है, आठों धनराशियों पर ब्याज लेना है। कौन से रेट ऑफ इंटरेस्ट से लेना है, जो एग्जामिनर आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट दे, तो सब पर ब्याज लेते हैं। तो टोटल आठ लाइन खींचनी पड़ेंगी आपको। टोटल कितनी लाइन खींचनी पड़ेंगी, आठ, ठीक है। चलो टोटल आठ लाइन खींचनी पड़ेंगी। चलो तो ब्याज लेना शुरू कीजिए। तो जब ब्याज लेना शुरू करोगे तो यहाँ से लोगे इसका टेन परसेंट, सबसे पहले इसका कितना आएगा eight hundred, sorry eight thousand आएगा। एट्टी थाउजेंड का टेन परसेंट कितना आएगा एट थाउजेंड। फिर पहले वाले इस पर, दूसरे वाले पर पहले बार पर ब्याज ले लिया, पहले इस पर ब्याज लेंगे। अब आप इस पर ब्याज लोगे दस परसेंट से तो कितना आएगा एट हंड्रेड, ठीक है। अभी आपको ये मेथड ना लेंदी लग रहा हो, पर मैं आपको शॉर्ट कर दूंगा, समझा दूंगा कि आपको एग्जाम में क्या करना है। अब तीसरे वाले पर लो तो कितना एट हंड्रेड तीसरे वाले पर। अब चौथे वाले अमाउंट पर इंटरेस्ट लो, सब पर टेन परसेंट से लेना है क्योंकि rate of interest ten percent है, तो इसका कितना आएगा एट्टी आएगा। अब आप पाँचवें वाले पर लो, पाँचवें वाले अमाउंट पर इंटरेस्ट लोगे तो कितना एट हंड्रेड। अब छठवें वाले पर लो, छठवां अमाउंट कितना आठ सौ, इसका दस परसेंट कितना एट्टी, ठीक है। चलो अब इसका सातवें वाले पर लो तो कितना एट्टी, और अब आठवें वाले पर लो, आठवें वाले का टेन परसेंट एट्टी का कितना एट, ठीक है। आठवें वाले का इंटरेस्ट भी एट आया, ठीक है। तो ये जो पूरा बन रहा है ये compound_interest है, यही आपका क्या है चक्रवृद्धि ब्याज है, यही क्या आपका compound_interest है, इसी को हम चक्रवृद्धि ब्याज बोलेंगे। तो ये बात मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ कि जो पूरा आता है वो क्या होता है compound_interest होता है, इसको हम चक्रवृद्धि ब्याज कहते हैं, तो क्या कहते हैं सी आई कहते हैं। पहली लाइन में हमेशा पहली लाइन में जो चलता है वो दो साल की बात हो, वो तीन साल की बात हो, ये सी आई है, इसको साधारण ब्याज बोलेंगे। बाद बाकी ये जो जितना बच गया, ये जो जितना आपको दिखाई दे रहा है पहली लाइन को छोड़कर, ये डिफरेंस रहता है सी आई और एस आई का, ये डिफरेंस रहता है सी आई और एस आई का, इसको हम चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर है ये, ठीक है। ये बातें तो पहले आपको पता होनी चाहिए, पर अब बात आती है कि एग्जाम में आप कैसे जल्दी परफॉर्म करोगे। तो आप एक बात यहाँ पर समझिए, एग्जाम में आपको कैसे बनाना है वो समझिए कि ये जो पहली वाली लाइन है, मतलब आठ हज़ार आठ हज़ार आठ हज़ार आठ हज़ार टोटल चार बार आता है, ठीक है। कितनी बार आता है, टोटल चार बार आता है।
ठीक है। एट्टी थाउजेंड का टेन परसेंट टोटल कितनी बार आता है, चार बार। अब एट हंड्रेड को काउंट कीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः, टोटल कितनी बार आया, छः बार, ठीक है। अब इसका जो टेन परसेंट होगा वो छः बार आएगा। अब एट्टी को काउंट कीजिए, एक दो तीन चार, फिर से कितना, चार, और लास्ट वाला कितनी बार आएगा, एक बार। यानी ये कोड तैयार हो गया चार छः चार एक, ठीक है। कोड दो साल के लिए भी तैयार किया जा सकता है, कोड तीन साल के लिए भी तैयार किया जा सकता है, पर जरूरत है नहीं। दो साल का और तीन साल का आप क्वेश्चन तुरंत सॉल्व कर लेते हो, ठीक है। चार साल के लिए कोड की आवश्यकता भी नहीं है। मैं जो समझाऊं आप उससे और जल्दी कर लोगे, पर मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहता हूं कि कुछ लोग बताते हैं कि कोड मेथड से क्वेश्चन जल्दी हो जाता है। भाई कोड मेथड से केवल ना चार साल का compound_interest जल्दी से निकल के आता है, इसके अलावा कुछ और पूछ लेगा तो बच्चा ना फंस जाएगा एग्जाम में। पर मैं चाहता हूं कि मेरा जो स्टूडेंट है वो कभी भी कैसा भी क्वेश्चन पूछा जाए उसमें फंसे ना, वो इस चैनल से निराश ना लौटे। तो सबसे पहले कोड अगर आप ध्यान रखना चाहते हो तो रख लो, पर ध्यान रखने की जरूरत नहीं। बस एक बात समझिएगा कि क्या मैं इस एट हंड्रेड को यहाँ पर लिख सकता हूँ, कोई फ़र्क पड़ेगा? और यहाँ पर मैं एट्टी कर दूँ, कोई फ़र्क पड़ेगा? तो आप कहोगे सर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, बात तो एक ही है। ये एट्टी यहाँ पर हो जाए और यहाँ पर ये एट्टी यहाँ पर हो जाए, ये एट हंड्रेड यहाँ पर हो जाए, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। compound_interest तो अभी भी टोटल उतना ही रहेगा, बस शिफ्टिंग आपने कर दी है। हाँ जी, मैं भी यही समझाना चाह रहा हूँ आपको, ठीक है। अब आपको एग्जाम में कैसे बनाना है क्वेश्चन वो समझिएगा, ठीक है। एग्जाम में कैसे बनाना है वो समझिएगा। आप जल्दी इस क्वेश्चन को कैसे कर पाओगे वो समझिएगा। कोड ध्यान रहता है तो अच्छी बात है, नहीं रहता है तब भी कोई बात नहीं, ठीक है। चलिए, तो कोड ये बनता कैसे ये भी मैं सिखा दूंगा आपको। अगर आप दो साल का कोड सीखना चाहते हो, तीन साल का कोड मेथड सीखना चाहते हो, चार साल का या पाँच साल का, वो कोड कैसे बनता है वो भी मैं बता दूंगा, पर आपको डिटेल में भी पता होनी चाहिए कैसे बनाओगे। अगर क्वेश्चन मान लो एग्जाम में पूछा था, प्रिंसिपल हमें बताया गया एट्टी थाउजेंड, उसी क्वेश्चन को मैं दोबारा सॉल्व कर रहा हूँ। एट्टी थाउजेंड बताया गया, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना बताया गया, टेन परसेंट, ठीक है। और टाइम कितना लिया गया, फोर ईयर, और पूछा क्या है, सी आई, ये हमसे पूछा गया। यही कहानी है। देखो कोड मेथड से क्या कर सकते हो आप वो समझेगा। कोड मेथड जो था वो कितना था आपका, कोड मेथड था आपका फोर सिक्स फोर वन। तो पहले मैं कोड मेथड से आपको बता देता हूँ कि एग्जाम में आप एक ही लाइन में कैसे सॉल्व करोगे, ठीक है। एग्जाम में अगर आप इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करोगे वो समझिएगा। सी आई निकालना मैं फोर ईयर का, ठीक है। डायरेक्ट आप एक लाइन में कोड मेथड से जा सकते हो, वो कैसे वो समझिएगा। फिर मैं बिना कोड के भी आपको बताऊंगा कि कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। आप इस पहले इस एट्टी थाउजेंड का टेन परसेंट लीजिए, इसका जो टेन परसेंट होगा वो कितना होगा, एट थाउजेंड होगा, ठीक है। अब इसका टेन परसेंट लिखिए तो कितना आठ सौ, और इसका टेन परसेंट लिखिए एट्टी, और फिर इसका टेन परसेंट लिखिए, ठीक है। अब बात आती है कितनी बार लिखना होगा, टोटल चार बार लेना होगा, चार साल की बात हो रही है ना, तो चार बार लो। इस एटी थाउजेंड का टेन टेन परसेंट चार बार लिख दो अलग अलग जगह, ठीक है। पहले इसका टेन परसेंट यहाँ पर, फिर इसका टेन परसेंट, फिर यहाँ, फिर इसका टेन परसेंट, फिर इसका टेन परसेंट, टोटल ये चार बार होना चाहिए, ठीक है। ये इंटरेस्ट, फिर ये वाला इंटरेस्ट, फिर ये, टोटल चार बार, टोटल चार बार प्रोसेस चलेगा। पहले इसका टेन परसेंट, फिर इसका टेन परसेंट, फिर इसका टेन परसेंट, फिर इसका टेन परसेंट, हम बढ़ते हुए जा रहे हैं, ठीक है। प्रिंसिपल भी मतलब यहाँ पर तो लिखा ही रहने दो एट्टी थाउजेंड, ठीक है। तो यहाँ पर प्रिंसिपल कितना है, एट्टी थाउजेंड है, अस्सी हज़ार है। तो जिससे आपको समझ में आए, इसका टेन परसेंट लिखा है, फिर आगे बढ़ गए हम, इसका टेन परसेंट, फिर इसका टेन परसेंट ये है, ठीक है, और इसका टेन परसेंट। अब आपको क्या करना है, ये कितनी बार आएगा टोटल, ये आएगा आपका छः बार, छः, और ये जो आता है चार बार आता है, तो चार से मल्टीप्लाई करना है। कोड है ना चार, प्लस का साइन लगाओगे, आठ सौ में छः से मल्टीप्लाई कर दीजिए, और इस आठ में आप चार से मल्टीप्लाई कीजिए, इस आठ में एक से, ठीक है। आठ हज़ार में चार से मल्टीप्लाई, आठ सौ में छः से मल्टीप्लाई, अस्सी में चार से मल्टीप्लाई, आठ आठ में एक से मल्टीप्लाई। अब अगर आप इसको कैलकुलेट करोगे तो आपका compound_interest चार साल का आ जाएगा। ये कितना हो जाएगा आपका बत्तीस हज़ार, प्लस में कितना अड़तालीस सौ, प्लस में तीन सौ बीस और प्लस में आठ, इसको जोड़ लो, यही बैठेगा। तो जीरो जीरो आठ, तो पीछे तो आठ चलेगा, दो जीरो जीरो, तो दो आएगा, तीन आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह और जीरो, ग्यारह का एक कैरी वन, ठीक है। अब चौथे नंबर वाले चार और दो छः और एक कितना सात और तीन, यानी आपका आता ही है, ठीक है। उम्मीद है ये बात आपको समझ में आ गई होगी। तो आप इस तरीके से क्वेश्चन को, चार साल के क्वेश्चन को जल्दी सॉल्व कर सकते हो। पर मैं ये बता दूं कि केवल चार साल का ही compound_interest निकलेगा ऐसे, ठीक है। पर अगर कुछ और चीज़ पूछ ले, डिफरेंस पूछ ले, या केवल चौथे वर्ष का compound_interest पूछ ले, तो फिर आप एग्जाम में पक्का बेहोश होगे। तो आप ये चीज़ समझो कि जो चीज़ आप पढ़ रहे हो उसकी कमजोरी क्या है, ठीक है। अगर आप इस तरीके से जाओगे तो कोई भी क्वेश्चन पूछेगा आपसे, चार साल का compound_interest पूछेगा आप बताओगे, डिफरेंस पूछेगा सी आई और एस आई का आप बताओगे, चौथे साल का compound_interest पूछेगा वो भी आप बता दोगे, सब बता दोगे। बस यहाँ पर आप बनाना कैसे वो समझेगा, बनाना कैसे वो समझेगा, ठीक है। अब इसको जल्दी में आपको सारे जो कॉलम है उनको भरना कैसे वो समझेगा, सारे जो कॉलम है वो भरना कैसे हैं वो समझेगा, जिससे आप एग्जाम में कुछ भी क्वेश्चन पूछा जाए आप बना लो, ठीक है। इन कॉलमों को भरने का तरीका मैं बता रहा हूँ, वो समझेगा कैसे भरना है, ठीक है, कैसे भरना है। पहले एक लाइन खींची जाएगी, दो वर्ष के लिए दो लाइन खींची जाती हैं, ठीक है। अब तीसरे वर्ष के लिए आपको पता होना चाहिए चार लाइन आती हैं, और वैसे ही चार वर्ष के लिए जो होती हैं वो टोटल आठ लाइन आती हैं।
ठीक है, ये कहानी कर लेनी है आपको। अब आपको करना क्या है वो समझो, ठीक है। इसका टेन परसेंट लो, इसका टेन परसेंट कितना आएगा, एट थाउजेंड। तो एट थाउजेंड चार बार आएगा ऊपर से नीचे, ये चारों सेम आते हैं, एट थाउजेंड एट थाउजेंड, तो यहाँ पर भी कितना एट थाउजेंड और यहाँ पर भी कितना एट थाउजेंड, ठीक है। ये चारों लाइन एक जैसी आती हैं, ठीक है। इसके बाद जब आप लोगे कितना टेन परसेंट इसका, तो कितना आएगा एट हंड्रेड। एट हंड्रेड कितनी बार आएगा, टोटल छः बार आएगा, तो टोटल छः बार लिखना है आपको, ठीक है। टोटल ध्यान रखिएगा, यहाँ पर इसका टेन परसेंट चलेगा, फिर टेन परसेंट चलेगा, इस वाली लाइन पर मत लिख देना, और लास्ट में यहाँ पर टेन परसेंट चलेगा, ठीक है। तो आपको आठ सौ टोटल इस वाली लाइन में मत लिखना, आठ सौ टोटल छः बार लिखना है। तो यहाँ पर एट हंड्रेड, यहाँ पर कितना एट हंड्रेड, यहाँ पर कितना एट हंड्रेड, यहाँ पर कितना एट हंड्रेड और यहाँ पर कितना एट हंड्रेड। एक दो तीन चार पाँच छः, छः बार लिख दिया हमने, ठीक है। पर यहाँ पर नहीं लिखना है क्योंकि इसका टेन परसेंट आएगा कितना अस्सी, अस्सी कितनी बार आएगा, चार बार लिख दो, तो एक बार लिखा जा चुका है, तो यहाँ पर एक दो तीन, तो टोटल चार बार हो गया, एक दो तीन चार, और इसका टेन परसेंट कितना आठ, भर गया। अब आप हर क्वेश्चन के लिए रेडी हो, अब आप हर क्वेश्चन के लिए रेडी हो। compound_interest पूछा तो पूरा compound_interest है, simple interest पूछा पहली लाइन में simple interest है, पहली लाइन को अगर छोड़ दोगे तो सब डिफरेंस है सी आई और एस आई का चार साल तक का। तभी मैं कह रहा हूं कि बेसिक पर काम कीजिए, आप अपने हर क्वेश्चन के लिए तैयार रहिए, ठीक है। अगर फ्रैक्शन वाला केस इसमें भी बन गया तो उसके लिए भी आप तैयार रहोगे, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए, कोड ध्यान है अच्छी बात है, नहीं ध्यान है तब भी आप बना लोगे, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखना है। यहाँ पर सबसे पहले इसका टेन परसेंट आता है, ठीक है, फिर इसका टेन परसेंट यहाँ पर आता है, फिर इसका टेन परसेंट यहाँ पर आता है, और यहाँ पर कितना आएगा टेन परसेंट, ठीक है। तो एक दो तीन चार, यानी ये जो लाइन चल रही है ये वाली, ये वाली लाइन इंपॉर्टेंट है, इनमें भरने में गलती ना हो। ये जो चार लाइन है, ठीक है, ये इसका टेन परसेंट, ये इसका टेन परसेंट और आगे उसका टेन परसेंट, ये बात ध्यान रखनी है आपको। चलिए, उम्मीद है ये बातें आपको समझ में आ गई होंगी। अब आप क्वेश्चनों के लिए रेडी हो। जैसे क्वेश्चन पहला आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन क्या कह रहा है, आइए वो पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन कह रहा है Radha invest an amount of one lakh eighty thousand at compound rate of interest ten percent per annum for a period of four year, how much amount will Radha get after four year. Radha ने एक लाख अस्सी हज़ार रुपये का निवेश किया चार वर्षों की अवधि के लिए दस प्रति वर्ष चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर, चार वर्ष के बाद राधा को कितनी राशि मिलेगी। चलिए, तो आपको प्रिंसिपल क्वेश्चन ने कितना दे रखा है, एक लाख अस्सी हज़ार रुपये। एक लाख अस्सी हज़ार रुपये पर हमें कैलकुलेट करना है। एक लाख अस्सी हज़ार रुपये पर हमसे कैलकुलेशन करने के लिए कहा है किसका, compound_interest का। तो वन लाख एट्टी थाउजेंड पे हमें compound_interest निकालना है। चलिए, तो ये प्रिंसिपल है, इसका दस परसेंट कितना होगा, अट्ठारह हज़ार होगा, ठीक है, अट्ठारह हज़ार होगा। अट्ठारह हज़ार टोटल कितनी बार आएगा, देखो एक, ठीक है, चलिए तीन, चार लाइन हो गई तीसरे वर्ष की, आठ टोटल आठ लाइन खींचनी है आप, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। घबराना नहीं है, करना है बस क्वेश्चन को, ठीक है। तीन वर्ष तक चार लाइन है, तीसरे वर्ष के लिए चार लाइनें आती हैं और चौथे वर्ष के लिए टोटल आठ लाइन आती हैं, ठीक है। चलो ये मुझे ये बता दो, ये जो अठारह हज़ार है, ये जो अठारह हज़ार है कितनी बार आएगा? पहली वाली लाइनों में चलेगा अठारह हज़ार, अठारह हज़ार, और यहाँ पर भी कितना एटीन थाउजेंड। ये मैं भरने का तरीका बता रहा हूँ आपको। तो इसका टेन परसेंट लिया, अब इसका टेन परसेंट लीजिए तो कितना आएगा एक सौ अस्सी, ठीक है, सॉरी अठारह सौ आएगा, एक सौ अस्सी नहीं आएगा। इसका एटीन थाउजेंड का टेन परसेंट कितना होगा एटीन हंड्रेड, ठीक है, और इसका टेन परसेंट कितना होगा वन एट्टी होगा, और वन एट्टी का टेन परसेंट कितना होगा अठारह। ये कहानी बनेगी, ठीक है। तो मैं ये समझा रहा हूँ, ये जो पहला है ये टोटल चार बार आएगा, ये जो अठारह सौ है वो टोटल छः बार आता है, तो छः बार लिख दीजिए, ठीक है, छः बार लिख दीजिए। इससे क्या होगा, अगर आप इस तरीके से जाओगे क्वेश्चन में तो कोई भी क्वेश्चन अगर पूछा जाएगा तो आप हर क्वेश्चन को जवाब देने के लिए रेडी रहोगे, आप हर क्वेश्चन के जवाब देने के लिए रेडी रहोगे। एक दो तीन चार पाँच छः, छः बार लिख चुके हैं। अस्सी जो है वो चार बार लिखे, एक सौ अस्सी जो है टोटल चार बार लिखा जाएगा, ठीक है, एक दो तीन चार, ठीक है। उम्मीद है ये बात समझ में आ गई होगी। बस ये बात ध्यान रखना है कि इसका जो टेन परसेंट है वो यहाँ पर, इसका जो टेन परसेंट है वो यहाँ पर, इसका जो टेन परसेंट है वो आखिरी लाइन में, और सबसे वाली आखिरी लाइन में इस आख तीसरे वर्ष की जो आखिरी लाइन है उसका टेन परसेंट चौथी वाली लाइन में, ठीक है। चलिए उम्मीद है ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब आप हर क्वेश्चन के लिए रेडी हो, ठीक है। कोड के अकॉर्डिंग अगर नहीं जाओगे तो क्वेश्चन कुछ भी पूछ लेगा, आप बता दोगे, ठीक है। फिलहाल तो हमसे compound_interest ही पूछा गया है, पर अगर compound_interest के पास इस क्वेश्चन में डिफरेंस पूछ लेता तो पहली वाली लाइन को छोड़कर पूरा डिफरेंस होता। तभी मैं कह रहा हूँ आप हर क्वेश्चन के लिए क्या रहोगे, रेडी रहोगे। चलिए तो अभी जो पूछा गया वो सी आई पूछा गया है। सी आई निकालते वक्त आप आपको ध्यान रखना अठारह हज़ार चार बार आ रहा है, अपने आप ध्यान में आ जाएंगी ये चीज़ें, अपने आप आपको प्रैक्टिस करते करते ना अपने आप दिमाग में बैठ जाएगा। अठारह हज़ार इंटू चार लिख दो, अठारह सौ छः बार आया है, ठीक है, अठारह सौ छः बार आया है, एक सौ अस्सी चार बार आया है और प्लस में अठारह। इसको जैसे ही कैलकुलेट करोगे आपका चार साल का compound_interest है, तो ये कितना हो गया आपका बहत्तर हज़ार, और ये कितना हो जाएगा आपका दस हज़ार आठ सौ, और ये कितना हो जाएगा सात सौ बीस और प्लस में अठारह। जोड़ना शुरू करो, आठ जीरो जीरो आठ, तो लास्ट में यूनिट डिजिट पे आठ आना है। अब दूसरे नंबर वालों को जोड़ो, एक दो तीन, तीन आएगा भाई। अब तीसरे नंबर वाले सात और आठ पंद्रह, पंद्रह का पाँच, कैरी एक आया। चलिए तीन तीन नंबर तक जोड़ लिया, आप चौथे नंबर आओ, जीरो और दो, दो और एक कितना तीन, ठीक है। अब आखिरी वाले सात और एक कितना आठ, तो ये आपका क्या बना, सी आई बना। पर हमसे क्या पूछा है, अमाउंट पूछा है, तो इसको प्रिंसिपल के साथ जोड़ दो, इसको किसके साथ जोड़ दो, प्रिंसिपल के साथ जोड़ दो, ठीक है। तो अमाउंट अगर निकालना है तो वन लाख एट्टी थाउजेंड में, वन लाख एट्टी थाउजेंड में कितना जोड़ दोगे आप, eighty three thousand five hundred thirty eight, इसको जोड़ लीजिए, ठीक है। चलो जोड़ते हैं, एट और जीरो एट आएगा भाई यूनिट डिजिट पर। दूसरे नंबर पर आओ, तीन और जीरो तीन आएगा। जोड़ने का भी तरीका मैं समझा रहा हूँ आपको। पाँच और जीरो कितना आएगा पाँच। तीसरे नंबर चौथे चौथे नंबर वाले को कितना तीन, और आठ और आठ कितना सोलह का छः, कैरी एक, और यहाँ पर कितना टू। तो ये आया आपका दो लाख तिरसठ हज़ार तीन सौ अड़तीस रुपये। उम्मीद है ये सारी बातें आपको समझ में आ रही होंगी, ठीक है। चलिए, तो यहाँ तक किसी को कोई कष्ट या परेशानी नहीं होनी चाहिए। यही मैं बात आपको समझा रहा हूँ कि अगर आप बिना कोड के जाओगे तो हर क्वेश्चन का आंसर देने के लिए क्या रहोगे, रेडी रहोगे, ठीक है। हर क्वेश्चन के लिए आंसर देने के लिए क्या रहोगे, रेडी रहोगे। चलिए, जैसे ये क्वेश्चन है, अब क्वेश्चन करा what will be difference between simple interest and compound interest at rate of ten percent per annum on a sum of one thousand after four year. चार साल के बाद हज़ार रुपये की राशि पर दस प्रतिवर्ष की दर से साधारण और चक्रवृद्धि ब्याज के बीच में अंतर बताना है। बिल्कुल बता देते हैं, बस जो मैंने समझाया उस तरीके से जाना है। प्रिंसिपल कितना दे रखा है आपको, वन थाउजेंड, ठीक है। चलिए, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना दे रखा है, टेन परसेंट। चार साल के लिए पहले लाइनें खींच लो, आपको लाइनें टेबल की याद रहनी चाहिए। एक साल के लिए तो एक ही लाइन आती है, जब दूसरे साल के लिए टोटल जो लाइन आती है वो दो, ठीक है, मतलब दूसरे वर्ष के लिए दो लाइन। पर जब तीसरे वर्ष के लिए आप इंटरेस्ट लोगे तो सब पर इंटरेस्ट लोगे, एक दो तीन चार, तो चार लाइन खींचोगे, ठीक है। वैसे देखो अगर मैं कोड भी बनाना सिखाऊँ ना तो आपको बनाना सिखा सकता हूँ, वो भी मैं सिखा दूंगा आपको। तो टोटल चार लाइन आएंगी। अब आप खुद सोचो, चौथे वर्ष के लिए सब पर इंटरेस्ट लेना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, टोटल आठ लाइन खींचनी चाहिए आपको। काउंट कर लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। सबसे पहले क्या करना है आपको, कई बार मैं समझा रहा हूँ, इसका टेन परसेंट यहाँ पर कितना आएगा, हंड्रेड, हंड्रेड आया। चलिए अब इस वाली आखिरी लाइन पर आओ, दूसरे वर्ष की आखिरी लाइन, इसका टेन परसेंट कितना होगा, टेन, ठीक है। अब तीसरे वर्ष की आखिरी लाइन पर आओ, वन, ये आएगा यहाँ पर एक। इनको भरने में गलती नहीं होनी चाहिए। वन का जो टेन परसेंट है वो पॉइंट वन, ठीक है। अब मैंने आपको बताया कि भाई ये जो तीनों लाइन है, ये चारों लाइन है वो सेम आती हैं, तो कितना सौ, सौ, ये कितना हंड्रेड, ठीक है। अब ये जो टेन है ये दूसरा है वो छः बार आएगा टोटल, तो दस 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 और दस, ठीक है। ये जो एक है ये चार बार आएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात बार हो गया है, तो ये ना छः बार होना चाहिए दस। एक जो है वो टोटल चार बार होना चाहिए, एक दो तीन, तीन बार यहाँ पर, एक यहाँ पर, चार हो गया कैलकुलेट। चलिए अब मुझे ये बता दीजिए हमसे क्या पूछा गया, डिफरेंस। तभी मैं कह रहा हूँ कोड मेथड से आप फंस सकते हो, पर अगर आप एक बार लिख लोगे तो जो भी पूछा जाएगा वो बता दोगे। अब डिफरेंस जो होता है वो पहली वाली लाइन को छोड़कर सब डिफरेंस है किसका, सी आई और एस आई का। चलिए तो जो डिफरेंस बनेगा आपका वो कितना बनेगा, अब ये काउंट कर लो भाई दस कितनी बार आ रहा है, सी आई और एस आई का हमसे डिफरेंस पूछा गया है, वो भी कितने साल का पूछा गया, फोर ईयर का। चलिए काउंट कीजिए कितनी बार आएगा, एक दो तीन चार पाँच छः, छः बार आ रहा है, तो टेन इंटू सिक्स, वन कितनी बार आ रहा है, चार बार, फोर इंटू वन और प्लस में जीरो पॉइंट वन, तो ये कितना हो गया सिक्सटी, सिक्सटी और सिक्सटी सॉरी सिक्सटी प्लस में फोर, सिक्सटी फोर और प्लस में पॉइंट वन, तो सिक्सटी फोर पॉइंट वन, ठीक है, सिक्सटी फोर पॉइंट वन। पर अगर मैं ऑप्शन देखता हूँ तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो सबसे नज़दीक होगा इसके वो कौन सा होगा, सबसे जो नज़दीक होगा वो इसके वो कौन सा होगा, सिक्सटी फाइव, ठीक है, ये अप्रोक्सीमेट आंसर आएगा sixty four sixty five rupee, ठीक है। उम्मीद है ये बात आपको समझ में आई होगी। तभी मैं कह रहा हूँ कोड से बचिएगा, ठीक है। कोड भी यहीं से बने हैं, जैसे दो साल के लिए अगर कोड बनाना चाहते हो तो देखो टू रेशियो जो वन है ये टू ईयर के लिए कोड होता है, ठीक है। वो पता क्यों होता है, क्योंकि ये दो बार आ रहा है, दो और ये एक बार आ रहा है, तो टू ईयर के लिए ये कोड होगा। अब तीन साल के लिए कोड देख लो, तीन साल के लिए जो कोड है वो खुद बना सकते हो। तीन साल तक की बात यहाँ तक होती है, एक दो तीन, तो ये तीन बार आ रहा है, ये एक जैसे तीन बार आते हैं तो तीन, और ये कितनी बार आया, एक बार, ये तीन साल के लिए कोड है, ये थ्री ईयर के लिए कोड है, ठीक है। अब चार साल के लिए कोड, ये चार बार आ रहा है तो चार, ये दस है वो छः बार आ रहा है छः, एक है वो चार बार आ रहा है, और लास्ट वाला जो है वो एक बार आ रहा है सेम, तो ये कोड बन जाएगा, ये फोर ईयर का कोड है, ठीक है। वो सब यहीं से निकला है, पर मैं ये कह रहा हूँ इन चक्करों में मत फंसो। चलिए उम्मीद है ये बात आपको समझ में आई होगी, ठीक है। तो ये दोनों एक जैसे आते हैं इसलिए हम कह देते हैं कि ये दो बार आएगा, टू टाइम्स आएगा, और ये एक बार आएगा, तो टू रेशियो वन बन गया। तीसरे वर्ष के लिए ये कोड भी लगा सकते हो आप, तीसरे वर्ष के लिए तीन साल का compound_interest निकालना है तो आप तीन बार टेन टेन परसेंट लीजिए वन थाउजेंड का, पहले वाले में तीन से मल्टीप्लाई कीजिए, दूसरे वाले में तीन से मल्टीप्लाई कीजिए और आखिरी वाले में वन से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है। जैसे कि मैं चार साल के लिए कोड मेथड से आपको बताया था उस तरीके से। चलिए अब ये जो क्वेश्चन है ये है। अब देखो इसमें कोड वाले बेहोश हो जाएंगे क्योंकि रेट ऑफ इंटरेस्ट बदल गया, वो जो कोड है वो सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर काम करता है, ठीक है। जब चारों वर्षों के लिए एक जैसा रेट रहता है ब्याज का, पर यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि पहले दो वर्ष के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट अलग है और अगले दो वर्ष के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट अलग है, तो भाई कोड वाले तो बेहोश हो जाएंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन का find the compound interest on a sum of rupees seventy five hundred for four year if the rate of interest is twenty percent for annum for the first two year and ten percent for annum for the next two year. पचहत्तर सौ रुपये की धनराशि पर चार वर्ष में प्राप्त चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करें। यदि प्रथम दो वर्ष में ब्याज की दर बीस परसेंट, अगले दो वर्ष में ब्याज की दर दस परसेंट वार्षिक हो, ब्याज की गणना चक्रवृद्धि वार्षिक हो। चलिए अब क्या करना है आपको वो समझिए, हम अभी भी वैसे ही जाएंगे, ठीक है। पचहत्तर सौ रुपये आपका क्या दे रखा है, प्रिंसिपल अमाउंट दे रखा है। इस पर पहले जो दो वर्ष है वो बीस परसेंट ब्याज लगेगा। अब दो वर्षों तक के लिए किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। दो वर्ष के लिए हम टेबल ये बनाते हैं, तो इसका जो बीस परसेंट होगा, दस परसेंट होगा सात सौ पचास, सात सौ पचास का दुगना कर दो पंद्रह सौ, ठीक है। फिर से इस पर ब्याज लोगे, इसका फिर से बीस परसेंट कितना पंद्रह सौ। अब इस पंद्रह सौ का बीस परसेंट कितना होगा थ्री हंड्रेड, तीन सौ होगा। पंद्रह सौ का जो बीस परसेंट निकालोगे तो कितना आएगा दस परसेंट वन फिफ्टी, टू से कर दो मल्टीप्लाई तो three hundred is the twenty percent of fifteen hundred. ये दो वर्ष के लिए हुआ, पहले दो वर्ष के लिए बीस परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट रखना है। अब क्वेश्चन कह रहा है रेट ऑफ इंटरेस्ट बदल गया, दस परसेंट से लेना है अगले दो वर्षों के लिए, यानी तीसरे वर्ष के लिए और चौथे वर्ष के लिए जो ब्याज लगेगा वो टेन परसेंट से लगेगा। तो तीन वर्ष के लिए कितनी लाइन खींचोगे, चार लाइन खींचोगे। चलिए चलिए इसका जो टेन परसेंट होगा वो सेवन फिफ्टी, सात सौ पचास होगा। इसका टेन परसेंट कितना होगा वन फिफ्टी होगा, एक सौ पचास होगा, ठीक है। चलिए पहले इस पर ब्याज लिया, इसका इसका टेन परसेंट सेवन फिफ्टी, फिर इसका टेन, इसकी बारी आएगी, इसका टेन परसेंट कितना वन फिफ्टी और इसका टेन परसेंट कितना थर्टी, ये कहानी बनेगी। अब चौथे वर्ष के लिए सब पर टेन टेन परसेंट लेता है। तभी मैं कह रहा हूँ कि अगर आपके कंसेप्ट क्लियर हैं तो फिर क्वेश्चन कैसा भी पूछा जाएगा आप बना लोगे, ठीक है। अब टोटल आठ लाइन आएंगी, घबराना नहीं है, ठीक है। शुरुआत प्रिंसिपल से कर देना, बस ब्याज लेना। इसका जो टेन परसेंट है वो सेवन फिफ्टी, इसका जो टेन परसेंट है वो वन फिफ्टी। अब नेक्स्ट वाले का इसका टेन परसेंट वन फिफ्टी, इसका टेन परसेंट थर्टी, तीस आएगा। अब सात सौ पचास का टेन परसेंट तीसरे वर्ष पे शुरू हो जाओ, दो वर्ष तक का तो लिख दिया। अब इसका कितना सेवेंटी फाइव, पचहत्तर, सेवन फिफ्टी से टेन परसेंट, वन फिफ्टी का टेन परसेंट पंद्रह, फिर से वन फिफ्टी का टेन परसेंट फिफ्टीन और इसका टेन परसेंट कितना थ्री। ये कहानी बनेगी। इसको कैलकुलेट कीजिए, इसको कैलकुलेट करते ही आपका क्या आ जाएगा compound_interest. अब इसको कैलकुलेट कैसे करोगे वो समझो, ठीक है। इसको कैलकुलेट कैसे करोगे वो समझो। तो आपको कैसे कैलकुलेट करना है, ये पंद्रह सौ पंद्रह सौ तीन हज़ार हो गया, सात सौ पचास सात सौ पचास, ये कितना हो गया पंद्रह सौ। पहली वाली लाइन को अगर आप ऐड करोगे तो तीन हज़ार और पंद्रह सौ, ये कितना हो गया पैंतालीस सौ, फोर्टी फाइव हंड्रेड हो जाएगा। चलिए अब तीन सौ ये है, ये भी तीन सौ और ये भी तीन सौ, तो ये टोटल नौ सौ हो गया, टोटल नौ सौ हो गया। नौ सौ में मैंने क्या क्या जोड़ा वो समझो, ये three hundred, one fifty, one fifty, ये भी three hundred, one fifty, one fifty, ये भी थ्री हंड्रेड, तो three hundred three hundred three hundred, total कितना नाइन हंड्रेड, ठीक है। अब आप मुझे बताइए तीस तीस और ये भी दोनों मिलकर तीस हो रहे हैं तो कितना नब्बे, ठीक है, सेवेंटी फाइव और थ्री सेवेंटी एट, क्या इसको आप जोड़ नहीं सकते हो? बिल्कुल जोड़ सकते हैं। तो जोड़ने का भी तरीका बताया भाई, एट जीरो जीरो पहले पहले वालों को जोड़ो तो आठ आएगा। अब दूसरे नंबर पर आओ, सात और आठ, सॉरी सात और नौ सोलह, सोलह और जीरो सोलह, सोलह और जीरो सोलह का छः कैरी एक, ठीक है। अब तीसरे नंबर पर नौ और पाँच चौदह और एक पंद्रह का पाँच कैरी एक, तो चार और एक कितना पाँच, तो five five six eight, five five six eight is the right answer, option number D. तभी मैं ये कह रहा हूँ जोड़ सकते हो आप, ठीक है, जोड़ सकते हो। जोड़ने का भी मैं तरीका बता रहा हूँ जिससे आपकी एग्जाम में कैलकुलेशन क्या रहे, फास्ट रहे, ठीक है। तो घबराना नहीं है, क्वेश्चन कैसा भी हमसे पूछा जाए। तो फोर ईयर का आपने compound_interest निकाल दिया पाँच हज़ार पाँच सौ अड़सठ, ठीक है। अब ये मत सोचना कि सारे क्वेश्चन चार साल के ही पूछ लिए जाएंगे, कभी कभी रेयर केस में पूछा जाता है तो थोड़ा सा टाइम ले सकते हो आप, ठीक है। दस सेकंड की जगह पंद्रह सेकंड ले लो, बीस सेकंड में सॉल्व कर लो, ठीक है। पर अगर आपको पैटर्न पता होगा तो किसी भी क्वेश्चन में आप फंसोगे नहीं। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, क्वेश्चन है what is the compound interest in on sum of rupee twenty five five thousand four three whole two by five year at ten percent per annum if the interest is compound annually. पच्चीस हज़ार रुपये पर दस प्रतिवर्ष की दर से तीन सही दो बट्टे पाँच वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा यदि ब्याज वार्षिक रूप से संयोजित होता है। अब एक चीज़ मुझे ये बता दीजिए, सबसे पहले तो आपको क्वेश्चन को पहचानना आना चाहिए कि एग्जाम में क्वेश्चन किस प्रकार का पूछा गया है, ये केस कौन सा है। तो जो मेरी पहली वीडियो उसको ध्यान से देखिएगा, ये वो वाला केस है when time given in fraction form, जब समय भिन्न के रूप में दिया हो। तो यहाँ पर सबसे पहले आप ये देखिए कि टाइम किसके रूप में दे रखा है, फ्रैक्शन के फॉर्म में दे रखा है, समय भिन्न के रूप में दे रखा है। अगर आपने ये बात पकड़ ली तो आप क्वेश्चन को बता दोगे, क्वेश्चन को बहुत जल्दी सॉल्व कर दोगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। समय दे रखा है तीन सही दो बट्टे पाँच वर्ष के बाद हमें compound_interest बताना है। तो मैंने ये बात आपको बहुत अच्छी तरीके से समझाई थी कि अगर समय भिन्न के रूप में दे रखा हो तो आपको उससे नेक्स्ट ईयर तक का compound_interest निकालना है, यानी पहले हमें चार वर्षों का compound_interest निकालना होगा। इस टाइम से नेक्स्ट कंप्लीट ईयर कौन सा आता, चार साल का, चार साल आता, तो चार साल का compound_interest निकालेंगे। तो पच्चीस हजार पर मुझे चार साल का compound_interest लेना है, तो सबसे पहले प्रिंसिपल को लिख लो, पच्चीस हजार है आपका, ठीक है। पच्चीस हजार का दस परसेंट कितना होगा, पच्चीस सौ होगा। अब मैंने यहाँ से आगे कहानी आपको समझाई है। दो साल के लिए हम टोटल कितनी लाइन खींचते हैं, दो। दूसरे वर्ष के लिए, तीसरे वर्ष के लिए कितनी लाइन खींची जाती है, चार। तीसरे वर्ष के लिए कितनी लाइन खींची जाती है, टोटल चार। लाइनों का खेल है, ठीक है। चलो टोटल कितनी लाइन, चार। पर चौथे वर्ष के लिए टोटल आठ लाइन।
घबराना नहीं है, ठीक है। चलो भरने का तरीका मैंने आपको बताया किस तरीके से इनको भरना है। ये चारों एक जैसी आएंगी तो भर दो पच्चीस सौ, पच्चीस सौ, पच्चीस सौ, ये चारों एक जैसी आएंगी। अब इसका टेन परसेंट देखो, इसका टेन परसेंट कोनों को ध्यान से भरना है, दो सौ पचास। फिर इसका जो लास्ट कोना है यहाँ पर कितना पच्चीस, और पच्चीस का दस परसेंट कितना आएगा टू पॉइंट फाइव। पहले इनको भर लीजिए, ठीक है। अब आपको पता होना चाहिए ये जो है वो चारों एक जैसे आते हैं। ये जो दो सौ पचास है ये टोटल कितनी बार आएगा, छः बार, तो टू फिफ्टी टू फिफ्टी तीन बार लिख दिया, तीन बार और लिखना है दो सौ पचास, दो सौ पचास, दो सौ पचास, छः बार हो गया। पच्चीस कितनी बार लिखा जाएगा, चार बार। पच्चीस एक बार लिखा हुआ, तीन बार और लिखिए, पच्चीस पच्चीस पच्चीस। अगर ये सही सेट बैठ रहा है तो आपने क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया है। अब कुछ क्वेश्चन में बचा नहीं है। चलिए, तो मैंने बताया था टाइम अगर फ्रैक्शन की फॉर्म में दे रखा होगा तो आपको क्या करना है, पहले चार वर्षों तक का यानी उससे नेक्स्ट कंप्लीट ईयर तक का compound_interest निकालना है। तो आप मुझे बताइए इसमें तीन साल तो कंप्लीट है और चौथे वर्ष का कौन सा भाग लेना है, दो बट्टे पाँच भाग, तो इसका दो बट्टे पाँच भाग लीजिए, ठीक है। ये S S C phase I X दो हज़ार बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो पहले भाई तीन साल तक का तो ब्याज पूरा पूरा लेना है। तो चलिए कैलकुलेट करते हैं, इसको कैलकुलेट करते हैं, यहीं पर कर लेते हैं, यही निकाल रहे हैं हम। तो पच्चीस सौ पच्चीस सौ पच्चीस सौ तीन बार आया, twenty five hundred twenty five hundred twenty five hundred, तो ये कितना हो जाएगा total seventy five hundred, seventy five hundred पहले। चलिए two fifty two fifty two fifty कितना हो जाएगा ये टोटल, ये सेवन फिफ्टी हो जाएगा, ठीक है। और प्लस में ट्वेंटी फाइव, तो मैं यहाँ पर ही जोड़ देता हूँ ट्वेंटी फाइव को, ये सेवन सेवन फाइव हो जाता, ठीक है। चलो अगर इसको यहाँ पर और जोड़ लोगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो ये जोड़ने पर टोटल जो है वो तीन साल का कितना ब्याज हो जाएगा, इसके साथ जोड़ लो तो सेवेंटी फाइव तो चलेगा भाई, सेवेंटी फाइव चलेगा, सात और पाँच बारह, कैरी एक और कितना आठ, तो कुल मिलाकर ये आपका हो गया eight two seven five, eight thousand two hundred seventy five. ये तीन साल का तो compound_interest पूरा पूरा लोगे। अब चौथे वर्ष का दो बट्टे पाँच भाग लेना है, तो पाँच से डिवाइड दो से मल्टीप्लाई, पाँच से डिवाइड करूंगा इसमें पाँच सौ, दो के साथ मल्टीप्लाई होगा कितना हज़ार, ठीक है। दो सौ पचास में अगर मैं पाँच से डिवाइड देता हूँ पचास, पचास के साथ दो का मल्टीप्लाई तो कितना दस, वैसे इसके साथ कितना दस और नेक्स्ट के साथ भी कितना दस। अब इस पच्चीस में पच्चीस से पाँच से डिवाइड दोगे कितना आएगा, एक मिनट कुछ मिस्टेक की है मैं, पच्चीस सौ से अगर मैं इसमें डिवाइड देता हूँ तो पाँच पाँच सौ, पाँच सौ का मल्टीप्लाई दो से करोगे तो हज़ार आएगा भाई, वन थाउजेंड। इसका पच्चीस से डिवाइड देता हूँ पचास, दो के साथ मल्टीप्लाई करोगे सौ आएगा। टू फिफ्टी का नेक्स्ट का भी कितना आएगा हंड्रेड आएगा, नेक्स्ट वाले का भी कितना आएगा हंड्रेड आएगा। और इस पच्चीस में डिवाइड दोगे पाँच, दो के साथ मल्टीप्लाई दस, दस तीन बार आएगा क्योंकि तीन बार पच्चीस है, और टू पॉइंट फाइव में डिवाइड दोगे पॉइंट फाइव, यहाँ पर कितना आएगा, वन आएगा। ये कहानी बनी, ठीक है। तो इसको जैसे ही आप जोड़ोगे तो ये कितने साल का ब्याज होगा आपका, तीन सही दो बट्टे पाँच वर्ष का। अगर आप इसका टोटल करते हैं तो हज़ार तो ये हो गया, सौ ये, सौ ये, सौ ये, टोटल कर लेते हैं, हज़ार सौ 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 तेरह सौ, तेरह सौ तीस प्लस में एक तेरह सौ इकतीस। यानी कहने का मतलब ये है कि एट टू सेवन फाइव में तेरह सौ इकतीस और ऐड कर दीजिए, ठीक है, ये बन जाएगा आपका। तो कितना, छः यूनिट डिजिट पर छः आना चाहिए, दो ऑप्शन में आ रहा है तो आगे जोड़ेंगे, तीन और सात दस जीरो जीरो सिक्स आना चाहिए, यानी आंसर होगा आपका पहला वाला नाइन सिक्स जीरो सिक्स रुपये, ठीक है। तो आसानी से बना सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। थोड़ी सी मैंने इनको भरने का तरीका बता दिया, अगर आप ये एग्जाम में जल्दी भर ले गए तो आप क्वेश्चन को तुरंत कर दोगे, ठीक है। अब ये जो क्वेश्चन है उस पर कोड काम नहीं करेगा, तभी मैं कह रहा हूँ बचो आप, ठीक है। अभी तो मैं और क्वेश्चन आपको लास्ट में ऐसा दे के जाऊंगा जिस पर कोड बिल्कुल काम नहीं करेगा। तो हर हम ये कह रहे हैं कि कोड के लिए हमें तैयार नहीं रहना, बिना कोड के भी हमें तैयार रहना है। अब ये कौन सा केस है, ये कौन सा केस है जब इंटरेस्ट कैलकुलेट कैसे हो रहा है, हाफ ईयरली, तैयार रहना है। What is the compound interest on five thousand rupee in two year at the rate of twenty percent per annum if interest is compound half yearly. पाँच हज़ार रुपये पर बीस प्रतिवर्ष की दर से दो वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करें यदि ब्याज की दर चक अर्धवार्षिक हो। तो मैंने बताया कि जब भी आपको हाफ ईयरली कैलकुलेट करने के लिए कहे तो फिर आपको हाफ ईयरली कैलकुलेट करना है। ट्वेंटी परसेंट जो इंटरेस्ट मिल रहा है वो तो पर एनम मिल रहा है भाई, पर एनम का मतलब ये है कि हर साल मिलेगा। जैसे आप बीस परसेंट लोगे प्रिंसिपल का, अगर आप बीस परसेंट लेकर एक लाइन में जैसे ही लिखोगे तो वो एक वर्ष के लिए ब्याज देगा, यानी हर वर्ष कैलकुलेशन होने लग जाएगी। पर हमें कैलकुलेशन हर वर्ष नहीं करनी, हमें आधे वर्ष पर करनी है, हाफ ईयरली कैलकुलेट करना है। तो आप मुझे बताइए, पर हाफ ईयरली का मतलब होता है सिक्स मंथ, यानी पर सिक्स मंथ पर कैलकुलेट करना है, एवरी सिक्स मंथ पर हमें कैलकुलेट करना है। तो आप मुझे बताइए छः महीने साल का कौन सा हिस्सा, आधा हिस्सा, तो बीस परसेंट का आधा भाग लो, यानी बीस परसेंट का जैसे ही आधा भाग लोगे कितना आएगा, दस परसेंट। जैसे ही आप प्रिंसिपल का मूल राशि का दस परसेंट लोगे तो वो छः महीने के लिए ब्याज दे देगा आपको, ठीक है। हर छः महीने पर कैलकुलेशन अपने आप चलने लगेगी, बस इतना सा आप एडजस्ट कीजिए, ठीक है। चलिए, तो प्रिंसिपल हमें जो दे रखा है वो कितना दे रखा है, प्रिंसिपल दे रखा है हमें फाइव थाउजेंड रुपये, मूलधन दे रखा है पाँच हज़ार रुपये। पाँच हज़ार पर जैसे ही आप दस परसेंट ब्याज लोगे पहले पहले टाइम इंटरवल का, तो इसका जो दस परसेंट होगा वो कितना आया, पाँच सौ आया, फाइव हंड्रेड आया। तो ये जो इंटरेस्ट आ रहा है वो छः महीने के लिए आ रहा है। पर ये जो लाइन होती है ना वो टाइम को रिप्रेजेंट करती है। मैंने पहली क्लास में भी आपको सिखाया था, ये छः महीने का ब्याज आ रहा है, ये कितने महीने का आ रहा है, छः महीने का।
टोटल जो टाइम है वो दो वर्ष का है, ठीक है। कैलकुलेशन आधे वर्ष पर करनी है, पर टोटल जो टाइम है वो दो वर्ष का पूरा करना है। तो दो वर्ष का मतलब चौबीस महीने होते हैं, तो छः छः महीने करके कितने स्लॉट बनेंगे, टोटल चार इंटरवल के स्लॉट बनेंगे, टोटल चार स्लॉट बनेंगे। तो ठीक है, तो दूसरे वर्ष के लिए जब दूसरे छः महीने के लिए स्लॉट बनाओगे तो दो लाइन खींचनी पड़ेंगी, क्योंकि इस पर भी इंटरेस्ट लोगे, इस पर भी, तो दो लाइन खींचोगे। पर जब छठवें महीने का, तीसरे छठवें महीने का स्लॉट बनाओगे तो सब पर इंटरेस्ट लोगे, इस पर भी, इस पर भी, इस पर भी, इस पर भी, तो टोटल चार लाइन खींचोगे, ठीक है। और जैसे ही आप लास्ट वाले छः महीने के लिए स्लॉट बनाओगे तो सब पर इंटरेस्ट लोगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो टोटल आठ लाइन खींचोगे आप। बस वही कहानी है, रेट ऑफ इंटरेस्ट का बस ध्यान रखना आपको, ठीक है, बस ये वही कहानी है, ठीक है। तो देखो इसका टेन परसेंट, इसका टेन परसेंट, इसका होने पर अब इसके जब दूसरे वर्ष का जो लास्ट वाले जो लाइन है इसका टेन परसेंट यहाँ पर आएगा, यानी फिफ्टी, पहले इनको भर लीजिए। अब तीसरे वर्ष की जो लास्ट लाइन है इसका दस परसेंट कितना आएगा, पाँच, और जब चौथे वर्ष की लाइन लाइन है यानी जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये जो चार हैं वो एक जैसे आते हैं, तो फाइव हंड्रेड यहाँ पर आएगा भाई, यहाँ पर भी फाइव हंड्रेड आएगा, यहाँ पर भी फाइव हंड्रेड आएगा, ठीक है। यहाँ पर कितना आएगा, फिफ्टी कितनी बार आएगा, टोटल छः बार लिखोगे, पचास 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 पचास, तो टोटल छः बार हो गया। पाँच कितनी बार आएगा, टोटल पाँच बार, सॉरी टोटल चार बार, तो एक दो तीन चार, ठीक है। चलिए उम्मीद है ये बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है, ये बातें आपको समझ में आ गई। चलिए कैलकुलेट कीजिए, तो ये पूरा छः महीने का, छः महीने का, छः महीने का, छः महीने का, तो टोटल चौबीस महीने का होगा, यानी दो साल का ब्याज हो गया। चलिए कैलकुलेट कर लीजिए, जोड़ लीजिए। पाँच सौ चार बार आ रहा है तो मैं फाइव हंड्रेड इंटू कितनी बार लिख दूंगा, चार बार। पचास कितनी बार आएगा, छः बार, प्लस पाँच कितनी बार आएगा, चार बार, और फिर जीरो पॉइंट फाइव आएगा आपका। चलिए ये कहानी बनेगी। तो ये कितना हो गया, टू थाउजेंड हो गया, दो हज़ार हो गया, ये कितना हो गया, तीन सौ हो गया, और ये कितना हो गया, बीस हो गया, और प्लस में जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। चलिए तो जोड़िए दो हज़ार, तेईस सौ, तेईस सौ बीस, two three two zero point five rupee. देखिए कहीं मिल रहा हो, चेक कीजिए, two three two zero five point D, option number D, option number D is the right answer. S S C C P O का ये क्वेश्चन है, ठीक है। और अगर आप जल्दी बनाना चाहते हो, और अगर आप जल्दी बनाना चाहते हो, और भी मैं जल्दी बनाकर आपको बता देता हूँ, और आप जल्दी बनाना चाहते हो तो कैसे बना सकते हो समझिए, ठीक है। और जल्दी करना चाहते हो तो ये अभी मेरे दिमाग में हिट कर गई बात, तो मैं अभी बता देता हूँ, ये पिछले क्वेश्चन पर भी लगा सकते हो। देखो आपको बस ये पता होना चाहिए कि ये जो लाइन है वो छः महीने के लिए है, ठीक है। ईयरली अगर कैलकुलेट करवाता है तो ये लाइन ईयर के लिए बनती है, पर यहाँ पर हाफ ईयरली कैलकुलेट करवाता तो हाफ ईयरली, हाफ मतलब छः महीने के लिए बनेगी। तो तीसरी जो लाइन है उसमें चार आएंगे और लास्ट वाले में कितना आएगा, दो तीन चार पाँच सात आठ, ये आएगा। कुछ नहीं करना है, एक काम कीजिए, इस फाइव थाउजेंड का टेन परसेंट यहाँ पर लिखोगे, इसका टेन परसेंट कितना होगा फाइव हंड्रेड। लास्ट लास्ट वाली लाइनों को भर लो, इसका जो टेन परसेंट आएगा वो कितना आएगा फिफ्टी, ठीक है। चलिए इसका भी जो टेन परसेंट होगा यहाँ पर कितना आएगा फाइव, ठीक है। लास्ट वाली लाइन आपको भर लेनी है, ये कितना जीरो पॉइंट फाइव। बस आपको ये ध्यान रखना है, थोड़ा सा अगर प्रैक्टिस करोगे तो ये बात आपके दिमाग में खुद चलने लगेंगी। ये जो पाँच सौ वो चार बार आएगा, पाँच सौ कितनी बार आएगा भाई, चार बार। पाँच सौ इंटू कितना लिखो चार, ठीक है। चलो स्पेस थोड़ा सा कम है, मैं यहाँ पर लिखता हूँ। फाइव हंड्रेड कितनी बार आएगा टोटल चार बार। ये जो पचास है दूसरा वाला ये कितनी बार आएगा छः बार, ठीक है। ये जो पाँच है वो कितनी बार आएगा चार बार, और लास्ट वाला जो है जीरो पॉइंट फाइव वो तो खुद एक बार ही आएगा। तो ये कितना हो गया दो हज़ार, ये कितना हो जाएगा तीन सौ, और ये कितना बीस, और प्लस में जीरो पॉइंट फाइव। अगर इसको टोटल आप करोगे तो ये कितना बैठेगा आपका two three two zero point five रुपये, ठीक है। ये तो कर ही सकते हो, ये तो आप कर ही सकते हो एग्जाम में, तो क्या दिक्कत आएगी, ठीक है। चलिए तो उम्मीद है ये बात आपको समझ में आ गई होगी। पर इससे ये फ़ायदा रहेगा कि इसके अलावा कुछ और पूछेगा तब भी आप रेडी रहोगे, क्योंकि आप तुरंत भर दोगे सारे स्थानों को। चलिए तो यहाँ तक किसी को कोई कष्ट या परेशानी नहीं होनी चाहिए। एक क्वेश्चन मैं आपको दे के जाता हूँ, इसका मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आंसर ज़रूर चाहिए। मैं प्रिंसिपल आपको दे रहा हूँ एट थाउजेंड रुपी, ठीक है, एट थाउजेंड रुपी दे रहा हूँ, और मैं जो रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रहा हूँ आपको वो दे रहा हूँ टेन परसेंट, ठीक है। तो आपको जो compound_interest निकालना है C I for fourth year, C I for fourth year, यानी चौथे वर्ष के लिए compound_interest बताना है। C I for only four fourth year, ये लिख लो, सी आई फोर ओनली या only for only for fourth year, चौथे वर्ष का जो ब्याज बनेगा वो बताना आपको, ठीक है। और इंटरेस्ट ना ईयरली कैलकुलेट की जानी है, क्योंकि मैंने कुछ नहीं बोला कि हाफ ईयरली कैलकुलेट करना है या क्वार्टरली कैलकुलेट करना है, तो हमें फिर ईयरली कैलकुलेट करना है। ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क में रहेगा, ठीक है। तो मैं ये चाहता हूँ कि जो मेरे स्टूडेंट हैं वो हर टाइप के क्वेश्चन को कर कर पाएँ और बिना कोड के कर पाएँ, ठीक है। चलिए तो उम्मीद है ये बात आपको समझ में आई होगी। तो यहाँ तक किसी को कोई कष्ट या परेशानी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलिए और अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है, जैसे आपको वो पसंद है, अगर वैसी मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना, ठीक है। मैं ज़्यादा प्रेशर से ये बात बोलूँगा नहीं, अगर आपको अच्छा फील होता है तो, अगर आपको लगता है कि इन वीडियो को दूसरों तक पहुंचाना चाहिए तो आप बिल्कुल पहुंचाइए, ठीक है। चलिए तो बाय बाय, टेक केयर, सारे लोग अपना ख्याल रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और सभी एक साथ बोलेंगे जय भारत।